मुझे बहुत पसंद है लेकिन हम जो कलर्स बाहर से खड़ितते हैं उनमें केमिकल्स होते हैं जिसके कारान हमारे स्कीन पर राश्रिस और इर्टेशन होते हैं इसलिए आज हम घर पर ही नैचरल कलर्स बनाएंगे वो भी कुछी इंग्रिडियन्स है जो आपको इजीली घर पर मिल जाएंगे मैं तिन अलग-अलग चीदों से कलर बनने वाली हूँ पहले हम बनाएंगे औरेंज कलर जिसके लिए हमें चाहिए औरेंज मेरी गोल्ड फूलों को अच्छे से धोग के इसका जो ग्रीन हिस्सा है उसे हम अलग कर लेंगे और आप कलर्स के लिए अलग-अलग फ्लार्स भी यूज़ कर सकते हो आपको हुली खेलना मेरी तर पसंद है या फिर नहीं पसंद है कमेंट करके जरूर बताना अब एक पतिले में थोड़ा सा पानी और फूल डाल कर कुछ देर के लिए उबाल लेंगे ताकि फूल का जो कलर है वो पानी के साथ मिक्स हो जाए मीडियम हीट पर कुछ देर उबालने के बाद इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे यह रहा हमारा में इंगिडियेंट जिससे हम गुलाल बनाएंगे कॉंस्राच के बदले आप राइस फ्लार और मैदा भी यूज़ कर सकते है तो कॉंस्राच आप आपके हिसाब से ले लेना अब एक चनी के हिल्प से हमने जो कलर बनाई थी फूलो से वो डाल देगे कॉंस्राच के उपर अब हातों से इसे मिक्स कर लेंगे बर मिक्स करने से पहले अपने दोनों हातों को अच्छे से वश कर ले या फिर ग्लावस पहन के मिक्स करे तो मैं यहां थोड़ा थोड़ा करके लिक्वीड एड़ कर रही हूँ पिकर एक साथ ज्यादा लिक्वीड डालने से मिश्रन हाट बन जाएगा जो सुखने में ज्यादा टाइम लेगी याद रखना हम नैच्रल चीजों से कलर्स बना रहे है तो शायद उतना ब्राइट कलर्स हमें ना मिले बट यह हमारे स्केन के लिए बिल्कुल सेफ है और इसमें आप दो बुन गुलाब जल अट कर सकते हैं स्मेल के लिए अगर आप चाहे तो बट मेरे पास नहीं था तो इसलिए मैंने स्किप कर दी अब इस मिश्रान को अच्छे से मिक्स करने के बाद कुछ दे सुखने के लिए रख देंगे तब तक हम यलो कलर बना लेते है और यलो कलर बनाने के लिए मैं टर्मरीक यूज़ कर रही हूँ अब एक छोटा सा बोल में थोड़ा सा पानी और ट तो आप उसे ब्राइट कलर बना सकते हैं and because हम खाने में फूद कलर यूज करते हैं तो इसलिए वह हमफुल नहीं होगा फेस के लिए यह हो गया हमरा और इंज यलो गुलाल बट अभी वे एक में स्टेप बाकी है बट उससे पहले हम थार्ड मेताड देख लेते हैं थर्ड कलर बनाने के लिए मैंने लिया red spinach which I love to eat इससे हम बनाएंगे pink कलर अब spinach के जगर bit root भी ले सकते हैं तो फर्स्ट वाले में हमने फ्लार को उबाल के रंग बनाई थी सेकेंड में हमने सिर्फ पानी एड़ करके रंग बनाई और थर्ड में बनाएंगे हम mixer के help से mixer में spinach और थोड़ा सा पानी डाल कर स्मूथ पेस्ट बना लेंगे देन बाके का प्रोसेस सेम है चनी के help से liquid निकाल के अच्छे से mix कर लेंगे फिर इसे भी हम कुछ देर सुकने के लिए रख देंगे अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेना बिकर्स वी आ सो क्लोस टू हीट टेंट के सब्सक्राइबर्स अभी बार बारिश हो रही है इसलिए इसका कलर शाद कैमरे में उतना अच्छा नहीं आ रही होगी बिकर्स में गाईज ये कलर बहुत प्यारा लग रहा है सामने से अब चनी के help से सुके हुए गुलाल को इस तरह से एक दो बार च्छान लेंगे ताकि हमारा कालर एक दम स्मूध बन जाए अब ऐसे ही सारे गुलाल को एक एक करके छान लेंगे गुलाल को स्टोर करने के लिए ऐसे एर टाइट कंटेनर में डग दीजिए आपको होमेट गुलाल बिल्कुल रेडि है खेलने के लिए कमेंट करके जरूर बताना आप ने इन तीन में से कौंसी वाली मैथड यूस करके कलर बनाया I hope you guys learned how to make this गुलाल at home and wishing you all a very happy holy in advance everyone that's it for today see you in the next video thanks for watching